ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नम ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्तकाञ्चना गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम राम हरे हरे। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघायते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे श्रीगुरुदीनतारिणं श्रीपरमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यमीश्वरम्। हरे कृष्णा। तो कल हम कथा कर रहे थे कि किस तरह विश्वामित्र मुनि श्री राम और लक्ष्मण को उनके साथ वन में लेके आए। विश्वामित्र मुनि रात में राम और लक्ष्मण जी को अनेक प्रकार की कहानियां सुना के उनके लिए, क्योंकि दशरथ महाराज को वो वचन दिए थे कि ये दो बच्चों का माता और पिता वो बनेंगे, तो इसलिए विश्वामित्र मुनि स्वयं अपने हाथों से भगवान श्री रामचंद्र और लक्ष्मण के लिए सैया बनाए। पत्तों का, फूलों का, ये सब का मिश्रण करके एक सुंदर सा सैया बनाए और सुंदर कहानी बता के राम और लक्ष्मण को सुलाए। सुबह सुबह विश्वामित्र मुनि बहुत बड़े तपस्वी थे और राम और लक्ष्मण राजपुत्र थे। विश्वामित्र मुनि बहुत सुबह सुबह सूर्य देख के बहुत समय पहले ही उठ के जाके सरयू नदी में स्नान करके आ गए। और जब सूर्य उदय होने लग गया, सूर्य की पहली किरण श्री रामचंद्र और लक्ष्मण जब सो रहे हुए हैं, उनके श्रीमुख के ऊपर पड़ा। और विश्वामित्र मुनि पहली बार श्री रामचंद्र को सोते हुए देख रहे हैं। और विश्वामित्र मुनि हैरान हो गए। इस दुनिया में हम कभी भी कोई व्यक्ति को देखते हैं सोने के बाद उसका शरीर का गठन बहुत ही भद्दा होने लग जाता है। हमने खुद देखा है, बहुत साल पहले हम जब पढ़ाते थे कुछ बच्चों को, जनरली हमारा, अ, कक्षा, अ, शाम में होता था, पर कभी-कभी सुबह-सुबह कक्षा बुलाना पड़ता था छुट्टियों के समय। और एक बार हमने 8 बजे सुबह कक्षा बुलाया था, चालीस से 50 बच्चे आए थे। और हम जब, अ, कक्षा में प्रवेश किए, इतना बदबू मार रहा था कक्षा, हमको समझ में नहीं आ रहा था क्यों बदबू मार रहा है। और जब हम रिसर्च किए, पता लगाए कि कहाँ से बदबू आ रहा है, कहाँ से बदबू आ रहा है, कहाँ से बदबू आ रहा है, पता चला कि ये बदबू बिना स्नान किए हुए हमारे कक्षा के विद्यार्थियों के मुंह से आ रहा है। हरे कृष्णा। तो ये, ये हालत हो जाता है। और विद्यार्थी लोग, अ, बारह तेरह साल चौदह साल के उम्र के थे और कुछ कुछ लड़कियां थी। Boys were very cute and handsome, girls were also very beautiful, they were in their prime of their youth. पर नो मैटर वो कोई भी हो, विश्व सुंदरी हो, सोने के बाद बिना मेकअप का she looks like Putana. Hare Krishna. तो ये, अ, अ, इस दुनिया का दुविधा है। पर भगवान श्री रामचंद्र का जो सौंदर्य है इस दुनिया का नहीं है। इस दुनिया में कोई अगर सो जाता है, सोने के उठने के बाद उसका सौंदर्य घट जाता है, पर क्योंकि भगवान श्री रामचंद्र का श्रीमुख दिव्य है, इसलिए सो के उठने के बाद उनका सौंदर्य और भी निखर के बाहर आता है। This shows that how Sri Ramchandra's beauty is not of this material world. It defies all the laws of this material world. और जैसे ही विश्वामित्र मुनि ने ये दर्शन किया श्री रामचंद्र का, मॉर्निंग, अ, मंगल आरती दर्शन। This is not available for anyone and everyone. Shri Ram, Vishwamitra मुनि ने कौशल्या देवी का भाग्य को स्मरण किया, because Mangal Aarti darshan is not for the prajas of Ayodhya. Mangal Aarti darshan is not for, uh, uh, the other mothers also. बाकी सब माताएँ लोग आके देखेंगे रामचंद्र रेडी हो गए, ब्रेकफास्ट ले रहे हैं या फिर, बट कौशल्या माँ सर्विस उनका सेवा था रामचंद्र को जाके उठाने का। और विश्वामित्र मुनि सोच रहे थे कि कौशल्या देवी का क्या सौभाग्य है कि वो हर दिन हर सुबह ये दर्शन करते हैं श्री रामचंद्र का सो के उठने का जो सौंदर्य है। और तुरंत विश्वामित्र मुनि उसी समय श्री रामचंद्र को जागृत करने के लिए एक पंक्तियाँ उच्चारण करते हैं जो साउथ इंडिया में बहुत फेमस है। कौशल्या सुप्रजा रामा पूर्वा संध्या प्रवर्तते, उत्तिष्ठ नरसार्दूल कर्तव्य दैवमानिकम्। उत्तिष्ठ उत्तिष्ठ गोविंद उत्तिष्ठ गरुड़ध्वज, उत्तिष्ठ कमलाकांतं त्रैलोक्यं मंगलम कुरु। तो इस तरह विश्वामित्र मुनि पहली बार ये श्लोक का उच्चारण किए थे श्री रामचंद्र को जागृत करने के लिए। कौशल्या सुप्रजा रामा पूर्व संध्या प्रवर्तते। हे रामचंद्र, जो कौशल्या माँ से कनेक्टेड हैं, जो कौशल्या के गर्भ में आविर्भूत हुए हैं, प्रथम विश्वामित्र मुनि कौशल्या देवी को प्रणाम कर रहे हैं, क्योंकि कौशल्या देवी ही सारे ब्रह्मांड को वो सुजोग दिया है श्री रामचंद्र का सौंदर्य और उनका लीलाओं का इस धरा पे दर्शन करने के लिए। कौशल्या सुप्रजा रामा पूर्व संध्या, संध्या हैज बिकम एंड, सुबह आ गया है, प्रातः समय हो गया है, प्रवर्तते चला गया है संध्या। उत्तिष्ठ नरसार्दूल, the lion among men, अर्दुल lion, नर अर्दुल, त्रैलोक्यम मंगलम कुरु। आप उठ के सारे तीन लोकों को मंगल कीजिए। और ये श्लोक उच्चारण करते हुए विश्वामित्र मुनि ने धीरे से श्री रामचंद्र के शरीर को छुआ।
ये हमको शिक्षा मिलता है कि किसी को उठाते समय ऐसा नहीं कि उठ जाओ, because जब व्यक्ति निद्रा में रहता है और उसको उसको कैसे उठाना है, हमको रामायण से शिक्षा मिल रहा है। कभी-कभी हम किसी के ऊपर क्रोध में रहते हैं तो उसके ऊपर कभी-कभी बकेट पानी डाल देते हैं, मन करता है उसके ऊपर पानी डाल दूं, कैसे गधा की तरह सोया हुआ है। पर ये मार्जित व्यवहार नहीं है। और श्री राम रामायण मर्यादा हमको सिखाता है कि किस तरह एक व्यक्ति को जागृत करना चाहिए, पर वो व्यक्ति श्री रामचंद्र के कैटेगरी का भी होना चाहिए। व्यक्ति अगर गधा है उसको पानी डाल के ही जागृत करना पड़ता है कभी-कभी, क्या कर सकते हैं। तो श्री रामचंद्र जैसे ही विश्वामित्र मुनि उनके शरीर को स्पर्श किए, श्री राम और लक्ष्मण तुरंत जागृत हो गए और तुरंत सरयू नदी में स्नान करके आ गए और फिर से उनका जर्नी, यात्रा कंटिन्यू रखें। इस समय एक रात्रि में ही विश्वामित्र मुनि के जीवन में और उनके हृदय में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया। वाल्मीकि जी ये जो रामायण है उसको अलग-अलग भाग में विभक्त करते हैं और जो ये पहला भाग है इसका नाम बालकांड रखते हैं। पर किसी को संशय होगा कि वाल्मीकि मुनि इस कांड को बालकांड रखे हैं, पर श्री रामचंद्र का बाल्य अवस्था, बाल्य लीला को कुछ दस पंक्तियों में बता दिए हैं। तो बालकांड में हजार हजार श्लोक है, पूरा रामायण में चौबीस हजार श्लोक है, बालकांड में हजार हजार श्लोक है और हजार हजार श्लोकों में दस श्लोक अगर बाल्य लीलाओं को वर्णन कर रहा है तो किस तरह ये जो प्रथम कांड है उसको बालकांड नामकरण किए। क्या वाल्मीकि मुनि थोड़ा विचलित हो गए थे या फिर भूल गए बाल्य लीलाओं को वर्णन करने के लिए? हमारे आचार्यगण बताते हैं कि इस कांड का नामकरण भगवान श्री रामचंद्र की बाल्य लीला के ऊपर नहीं होके विश्वामित्र मुनि की भक्ति का बाल्य लीला के ऊपर है। विश्वामित्र मुनि बड़े तपस्वी थे, साठ हजार साल से भी ज्यादा विश्वामित्र मुनि ने तपस्या किया था।
और तपोबल के ऊपर उनका बहुत बड़ा विश्वास था, पर तपोबल से हम भगवान को जीत नहीं सकते हैं। जो साठ हजार तप, साल तपस्या करके विश्वामित्र मुनि ने प्राप्त नहीं किया था, वो एक रात्रि में एक छोटा सा सेवा करके श्री रामचंद्र को उनका सैया बना के विश्वामित्र मुनि ने प्राप्त किया। ये भगवान की सेवा का महत्व है। विश्वामित्र मुनि जब अयोध्या से श्री राम और लक्ष्मण को लेके आए, उस समय भी वो उनका सौंदर्य का दर्शन करते थे, पर उनका सौंदर्य का उनको आभास अनुभव नहीं हुआ। भगवान हर समय सुंदर हैं। वो अर्च विग्रह के रूप में आए, वो नरसिंह के रूप में आए, बराह के रूप में आए, मत्स्य के रूप में आए, कृष्ण के रूप में आए, पर भगवान की उस सुंदरता को अनुभव करने का हमको शक्ति मिलेगा जब हम भगवान को हृदयपूर्वक सेवा में रत रहेंगे। बहुत सारे लोग आते हैं हमारे मंदिरों में और बोलते हैं अच्छा डेकोरेशन किया, स्टैचूज का अच्छा डेकोरेशन किया, ऐसे बोलते हैं। ISKCON, you decorate the statues so nicely, the idols, the statues are so nicely decorated. देखा जाता है कि वो अप्रिशिएट कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं कि वाह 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 वाह, पर एक्चुअली वो निंदा कर रहे हैं। Krishna is not statue who is standing in the temple. Krishna is personally standing in the temple. पर हमारा सेवा भाव से हम मंदिर नहीं आते हैं, इसलिए हमको वो स्टैचू दिखता है। विश्वामित्र मुनि को राम और लक्ष्मण इक्ष्वाकु वंश के एक राजा दिख रहे थे और राजकुमार दिख रहे थे, क्योंकि विश्वामित्र मुनि राम और लक्ष्मण को सेवा नहीं किए, उनकी सौंदर्य का अनुभव नहीं कर पाए, उनकी प्रताप का अनुभूति था उनको, इसीलिए तो उनके पास पहुँचे थे। उनको पता था कि यही ब्रह्म है, परम ब्रह्म है जो आए हैं। बट कृष्ण स्वीटनेस, भगवान की माधुर्यता हम अनुभव कर सकते हैं जब भगवान को हम सेवा करेंगे। कृष्ण मधुर हैं, श्री रामचंद्र की लीलाएँ मधुर हैं, रामायण श्री मधुर है, बट रामायण की मधुरता को हम अनुभव कर सकते हैं जब श्री रामचंद्र का सेवा के लिए हम इच्छुक रहेंगे।
और ये शिक्षा जो प्रमुख था बालकांड में, the transformation of Vishwamitra from a great ascetic, बहुत बड़े तपस्वी से कैसे उनका जीवन परिवर्तन हुआ एक रात्रि में, उसको दिखाने के लिए, दर्शाने के लिए, क्योंकि ये कांड बताया गया है, इसीलिए वाल्मीकि मुनि ने इस कांड का नाम बाल कांड दिया, जहां पे विश्वामित्र मुनि का भक्ति का बाल्य अवस्था चल रहा था। हम सब भी कोशिश करते हैं कि हम तपस्या करेंगे, शनिवार का व्रत करेंगे, सोमवार का व्रत करेंगे, कुछ भी खाएंगे नहीं, पिएंगे नहीं और भगवान को प्रसन्न कर देंगे। भगवान केवल प्रसन्न होते हैं प्रेममय सेवा से। व्रत, तपस्या ये उतना तक ही महत्वपूर्ण है जब तक ये हमको भगवान की सेवा में सहायक बने। तो इसीलिए वाल्मीकि मुनि रामायण की विषय वस्तु की प्रथम कांड को बाल कांड के रूप में नामा, नामान्वित करके ये दर्शाना चाहते हैं कि रामायण की विषय वस्तु को अगर आपको अनुभव करना है, रामलीला को अगर आपको अपने हृदय में धारण करना है, एक ही तरीका है और वो है भगवान श्री रामचंद्र का हृदय पूर्वक प्रेम पूर्वक सेवा में रत रहना। विश्वामित्र मुनि जो साठ हजार सत्तर हजार साल तपस्या करके भी प्राप्त नहीं कर पाए, केवल एक रात्रि की सेवा में वो प्राप्त कर लिए। ये भगवान श्री रामचंद्र का एक छोटा सा सेवा का फल है। और जो भक्त लोग भगवान कृष्ण का, श्री रामचंद्र का जीवन भर सेवा में रत हैं, उनका क्या भाग्य होगा, ये समझाने के लिए वाल्मीकि मुनि इसको बालकांड बताए हैं। विश्वामित्र अपने बाल्य अवस्था में भक्ति का छोटा सा सेवा कर दिए तो इतना परिवर्तन हुआ उनके जीवन में। तो कोई अगर अपना भक्ति हर समय भगवान के सेवा में रत है तो भगवान की क्या कृपा का अनुभूति उसको होगा। जब विश्वामित्र मुनि लेके चले, विश्वामित्र मुनि अलग-अलग कहानियों को बताने लग गए श्री राम और लक्ष्मण को, और श्री रामचंद्र ऐसे सुन रहे थे जैसे उनको कुछ भी पता नहीं।
Nothing he knows. Oh, like this Lord Ram will make expression. Vishwamitra मुनि बोलेंगे कि गंगा देवी सरयू नदी ब्रह्मा के मन से पैदा हुआ। Oh, I was not knowing this. Ganga Devi Himalaya से आए, भगीरथ की मुनि की प्रार्थना से गंगा देवी आविर्भूत हुए। हो भगीरथ, कौन है ये भगीरथ? एंड then Vishwamitra मुनि भगीरथ मुनि के बारे में बताएँगे। हो बहुत बहुत धन्यवाद, मेरे को कुछ पता नहीं था। फिर विश्वामित्र मुनि अंग देश के बारे में बताएँगे कि किस तरह अंग देश में अनंग कामदेव को शिवजी ने उनको, उनका शरीर का, शरीर को जला दिया था। और इसीलिए अनंग जहां, जहां पे कामदेव को अनंग रूप का नाम दिया गया, वो अंग देश बिहार है। तो अयोध्या से होके बिहार होके वो आ रहे हैं और फिर गंगा और सरोई, सरो नदी का जो संगम है उसको पार करके एक जंगल में आते हैं और वो जंगल इतना भयावह होता है और उस जंगल में केवल अलग-अलग भयावह चित्कार सुनाई दिया जाता है। और एक बहुत सारे पेड़ हैं, पर कोई भी पेड़ में एक भी पत्ता नहीं रहता है। वो जंगल में कोई भी पेड़ में एक फूल नहीं रहता है। तो रामचंद्र पूछने लग गए, ये काहे का जंगल है और इस जंगल में क्या है जो ऐसे उसका वातावरण हो गया है? तो विश्वामित्र मुनि बताते हैं कि बहुत साल पहले एक यक्ष हुआ करता था जिसका नाम है सुकेतु। और ये सुकेतु यक्ष का कोई भी बच्चे संतान नहीं थे और ये ब्रह्मा जी का प्रार्थना करके एक सुंदर सी महिला उसको प्राप्त हुआ, बच्ची प्राप्त हुआ जिनका नाम हुआ ताटका। ताटका बहुत ही सुंदर एक लड़की थी और ताटका का शादी विवाह इस यक्ष ने सुंड के साथ किया। पर सुंड एक बहुत ही जघन्य प्रकृति का राक्षस था और संग का ये प्रभाव होता है। इसलिए माता-पिताओं को ध्यान रखना चाहिए, आप अपने संतान को किसके साथ शादी करवा रहे हैं।
आजकल तो माता-पिता को टेंशन एंजाइटी रहता ही नहीं है, क्योंकि संतान खुद ही डिसाइड कर लेता है। और कभी-कभी आजकल के लड़का और लड़की कुछ जातक वातक नहीं देखते हैं, होरोस्कोप नहीं देखते हैं, बस बाहरी रूप का दर्शन करते हैं। और सुंड बहुत ही सुंदर थे, पर उनका हृदय में भयावह दुर्गत दुर्गंध करता था हृदय उनका भयावह भयानक गुण से। तो आजकल की महिलाओं में, लड़कों लड़कियों में भी ऐसा ही देखा जाता है, बाहरी सुंदरता को देख के शादी हो जाता है, उसके बाद लड़की को पता चलता है, ओ this person is like a demon. और मे बी उस लड़का को पता चलता है, ओ she is incarnation of Putana. तो Sunda was extremely beautiful, but he was extremely mischievous and wicked. And Tataka उनका संग करते हुए उसके हृदय में भी क्रोध और अहंकार जागृत हो गया। और सुंड एक बार अगस्त्य मुनि के आश्रम में आक्रमण किए और विश्वामित्र मुनि बोले, ये अगस्त्य मुनि का आश्रम हुआ करता था और ये आश्रम का ये प्रभाव था कि इंद्र जब श्रापित हो गए थे वृत्रासुर की, आ, हम कथा सुनेंगे आगे जाके भागवत में किस तरह वृत्रासुर की श्राप इंद्र को लग गया था, उनको हत्या किए थे। तो इंद्र इस केवल इस वन में आके उनका सारा श्राप मुक्त हो गया और इसलिए इस वन का नाम इंद्र ने करुस और मालदा दिया था। मलदा जो उनकी सारे मल को त्याग करने में सहायक हुआ जो वन। और अगस्त्य मुनि इधर आश्रम अपना बनाए थे और सुंड अगस्त्य मुनि को आक्रमण किया था और अगस्त्य मुनि के केवल आंखों की दृष्टि से सुंड भस्मीभूत हो गया। और इससे क्रोधित होके ताटका और उन ताटका की दो पुत्र मरीच और सुबाहु पूरा इस जंगल को तहस नहस करके ध्वंस कर दिए। और ताटका इस जंगल में रह गई और मरीच और सुबाहु सुमाली जो रावण की दादाजी हैं उनके पास पहुंच गए और रावण के साथ बंधुता मारीच और सुबा, सुबाहु बना दी। और ये ताटका का जंगल है।
और मैं चाहता हूं आप इस ताटका का वध कीजिए। श्री रामचंद्र विचलित हो गए। एक महिला का कैसे वो वध करें? महिलाओं को शास्त्र बताया जाता है कभी भी वध नहीं किया जाता है, हत्या नहीं किया जाता है, उनके ऊपर अस्त्र चलाया नहीं जाता है, और बहुत बड़ा अपराध है अगर महिलाओं के ऊपर अस्त्र चलाया जाए। और विश्वामित्र मुनि एक बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान रामचंद्र को दिए। विश्वामित्र मुनि बताए कि एक व्यक्ति का शारीरिक गठन से उस व्यक्ति का अस्तित्व निर्णय किया नहीं जाता है, उस व्यक्ति का मूल अस्तित्व निर्णय किया जाता है उसके हृदय की गुणों से। ये ताटका हालांकि है एक महिला के स्वरूप में, पर उसका गुण राक्षस स्वभाव की है और वो भयावह राक्षस से भी और भयावह है। और क्योंकि उसका गुण में कोई भी महिलाओं की गुण दिखाई नहीं देता है, इसीलिए Tataka is not officially a woman and hence she should be killed. तो इस संसार में हम देखते हैं, one is determined by one's qualities. Externally one may be very very beautiful, but internally his, her heart, one's heart is not beautiful, then she is not considered beautiful. Externally one may be extremely handsome, but if one's heart is not having wonderful qualities, then he is wicked like Ravan. तो हृदय की सौंदर्यता से सौंदर्यता निर्धारित होता है, एक व्यक्ति के अस्तित्व निर्धारित होता है। उसी तरह हम भी तिलक लगा रहे हैं, बहुत सारा वैष्णव कपड़ा परिधान कर रहे हैं, पर अगर हमारे हृदय में वैष्णवता जागृत नहीं होगा तो हम वैष्णव कहलाएंगे नहीं। और कभी-कभी हमको लगता है, कुछ-कुछ लोग बोलते हैं कि कंठी माला पहन लेने से क्या हो जाएगा, यमराज की दर्शन नहीं होगा। पर यमराज आपकी कंठी नहीं देख रहे हैं, आपकी हृदय देख रहे हैं। आप कितना भी कंठी परिधान कीजिए, तिलक लगाइए, पर आपके हृदय में अगर रावण रूपी, रावण रूपी गुण है तो आप वैष्णव नहीं हैं, आप रावण हैं। आपका अस्तित्व रावण है।
तो ये विश्वामित्र मुनि समझाए और श्री रामचंद्र ने तुरंत अपना धनुष को टिंग टंकार किया और तुरंत ताटका इतना विचलित हो गई, वो टंकार से ही आ गई और तुरंत श्री रामचंद्र ने सर धनुष भेज के पहले ताटका का हाथ भुजाओं को काटा और उसके बाद ताटका उभान हो गई। तो रामचंद्र बोले कहाँ चली गई? और ताटका हंसने लग गई। मूर्ख ताटका को समझ में नहीं आया कि हंसने से पता चल जाएगा मैं कहाँ हूँ। और श्री रामचंद्र शब्द भेदी अस्त्र व्यवहार करके ताटका का हत्या किए। श्री रामचंद्र भगवान की। तो the first demon that was killed by Lord Ram was a lady, and first demon that was killed by Lord Krishna was a lady. This shows that ladies have really got high position, first position everywhere. And अगर हम माताओं को पहला पोजीशन नहीं देंगे, we will be considered wicked. Because शास्त्र में, अ, सब जगह माताओं को पहला स्थान दिया जाता है। इवन मारने के लिए भी पहले माताओं को मारा जाता है, मतलब लेडीज फर्स्ट। फिर रामचंद्र और लक्ष्मण आगे जाते हैं और एक सुंदर सी आश्रम में पहुँचते हैं और विश्वामित्र मुनि बोलते हैं कि इस आश्रम का नाम है सिद्धाश्रम। इस आश्रम में कश्यप और अदिति बहुत प्रार्थना किए थे और प्रार्थना तपस्या करने के बाद स्वयं भगवान आविर्भूत हुए थे और कश्यप ने प्रार्थना किया कि मैं चाहता हूं कि हम दोनों की पुत्र बन के आप आविर्भूत हुई हैं, आप हमारी संतान बनी हैं। और ये जो आश्रम जिस जहाँ पे हमने आपका दर्शन किया, इस आश्रम का नाम, इस जगह का नाम सिद्धाश्रम हो जाए। और कश्यप और अदिति यहाँ पे प्रार्थना करके वामन देव को प्राप्त किए और श्री रामचंद्र हंसने लग गए ये सोच के कि मेरा ही अवतार मेरे बारे में बताया जा रहा है। और रामचंद्र बहुत बारीकी से सुने पूरा कहानी जो विश्वामित्र मुनि ने बताया कि किस तरह वामन देव आविर्भूत हुए, बलि महाराज को पकड़े, उनसे भिक्षा मांगे।
और सुनने के बाद फिर विश्वामित्र मुनि बोले, ये आश्रम कश्यप और अदिति मुनि ने, कश्यप और अदिति जब तपस्या करके चले गए, ये आश्रम मेरे को सौंपे और मैं तब से इस आश्रम में अपने शिष्यों के साथ रह रहा हूँ। और श्री रामचंद्र बताए कि यज्ञ प्रारंभ किया जाए। और विश्वामित्र मुनि तुरंत अपने सारे शिष्यों को बता के यज्ञ का प्रारंभ किए और यज्ञ चालू होने के समय से ही विश्वामित्र मुनि मौन व्रत करने लग गए। और यज्ञ प्रारंभ हुआ। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, राम और लक्ष्मण जैसे पलक आंखों को सुरक्षा देता है, उसी तरह राम और लक्ष्मण पलक की तरह विश्वामित्र मुनि की यज्ञ को सुरक्ष-, सुरक्षा दे रहे थे। तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, राम और लक्ष्मण बोले शायद विश्वामित्र मुनि ऐसे ही लेके आ गए, इधर तो कुछ प्रॉब्लम ही नहीं, ये तो सिद्धाश्रम है। छठे दिन जब पूर्ण आहुति पड़ने वाला होता है, लास्ट बहुत चित्कार सुनाई दिया जाता है, आऊ, जैसे मैं तो राक्षस नहीं हूँ, हृदय से हूँ बट बाहरी रूप से नहीं हूँ, इसलिए मैं चिल्ला नहीं पा रहा हूँ राक्षस। आ, तो इस तरह जोर जोर से चित्कार करते हुए राक्षस लोग कहाँ कहाँ से आ गए और श्री रामचंद्र तुरंत अपने सर और धनुष उठा के एक तीर लगाए तो वो पूरा यज्ञ कुंड के ऊपर मानो एक कवरिंग आवृत बन गया, जिससे राक्षस लोग जो यज्ञ कुंड के ऊपर सामान फेंकते हैं, रक्त, मांस, विष्ठा, मूत्र सब फेंकते हैं, वो कर नहीं पाए। मरीच और सुबाहु इतने सारे राक्षसों के साथ जो आए थे, वो सोचने लग गए कि क्या हो रहा है, इस बार हम कुछ कर क्यों नहीं पा रहे हैं। और तुरंत उन, वो देखे कि ये दो छोटे-छोटे बालक हैं, तो राम एक तीर से मरीच को 800 मील 100 योजन दूर फेंक दिए और, और एक तीर से सुबाहु को भस्मीभूत कर दिए। और जब मरीच और सुबाहु की सारी ग-, लीडर, जब लीडर का हत्या हो जाता है तो बाकी सबऑर्डिनेट्स थोड़ा ढीला हो जाते हैं, तो सारे दूसरे राक्षस जो चिल्ला रहे थे, इधर उधर कार्य कर रहे थे, तो थोड़ा शांत हो गए। और तुरंत श्री राम और लक्ष्मण अपने तीर और धनुष से सारे राक्षसों को संहार कर दिए। और श्री रामचंद्र, सबसे महत्वपूर्ण श्री रामचंद्र लीला का यह है कि अब तक श्री रामचंद्र एक बारह साल की सुंदर से छोटा से बालक के स्वरूप में लीला कर रहे थे, पर जैसे ही ब्राह्मण लोग जो यज्ञ में मंत्र उच्चारण कर रहे थे, सारे राक्षस लोग आए तो ब्राह्मण लोग परेशान हो गए और श्री रामचंद्र अपना हाथ उठा के अभय प्रदान किए। तो भगवान हालाँकि एक छोटे बाल्य अवस्था में लीला की कर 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 रहे हैं, पर वो भगवान हैं। कृष्ण छह दिन के बच्चे थे जब वो पुतना का वध किए, और भगवान श्री राम बारह साल की उम्र में ताटका, मरीच और सुबाहु का वध किए। और जब वध हो गया, फिर यज्ञ का पूर्णाहुति दिया गया और सारे ब्राह्मण विश्वामित्र मुनि इतने आनंदित थे, इतने आनंदित थे। विश्वामित्र मुनि को आके भगवान श्री राम और लक्ष्मण दंडवत किए और विश्वामित्र मुनि बोले, आप अभी शांति से शयन कीजिए और रेस्ट लीजिए। And then Lord Shri Ram and Lakshman, उन विश्वामित्र मुनि के शिष्य लोग सुंदर सा सैया बनाए और श्री राम और Lakshman took evening and night rest. जब सुबह सुबह श्री राम और लक्ष्मण उठे तो देखे कि सारे शिष्य लोग, विश्वामित्र मुनि सब सब तैयार हो गए हैं, सब उठ गए हैं। And everyone is packing, everyone is packing their, you know how the brahmacharis, they don't need lot of time for packing. हमने देखा है कि हमको कभी जाना होता है और हम कभी-कभी गृहस्थ भक्तों के साथ जाते हैं तो हमारा बैग और उनका बैग थोड़ा साइज अलग रहता है, तो क्योंकि उनका चार परिवार में चार होता है और ब्रह्मचारी खुद अकेला, उसका छोटू सा बैग रहता है। तो सारे मुनि लोग जो रहते हैं तो छोटा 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 उनका बैग नहीं था अमेज़न से जो ऑर्डर किए थे, उनके पास एक गमछा था, उस गमछे के अंदर धोती और तिलक और यज्ञ का सामग्री जो आहुति देने के लिए, बस उसको बाँध दिया और लगा दिए, हो गया उनका झोला। उसी गमछा को खोल के फिर पहन के स्नान कर लिया, उसी गमछा से फिर बाँध के हो गया। This is the simple life of a brahmachari in ashram. तो सारे लोग अपना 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 गमछा इकट्ठा कर रहे थे और हड़बड़ी में सब पैक कर रहे थे। और राम और लक्ष्मण विश्वामित्र मुनि को पूछने लग गए, क्या हो रहा है?
तो विश्वामित्र मुनि बोले कि हम मिथिला जा रहे हैं क्योंकि मिथिला में हमको यज्ञ करना है। और जैसे ही श्री रामचंद्र मिथिला का नाम सुने, उनके हृदय में उल्लास जागृत हो गया। और दूसरे मुनि लोग बोलने लग गए कि पता है आपको, शायद पता नहीं है। रामचंद्र बोले मेरे को सब पता है, पर सोच रहे थे, बोले नहीं। तो पता है मिथिला में सबसे द मोस्ट स्पेक्टेकुलर दर्शन क्या है मिथिला में? तो राम और लक्ष्मण जैसे उनको कुछ पता नहीं, पूछे कि क्या है ना। मिथिला का सबसे महत्वपूर्ण दर्शन है शिव धनुष, और हम पूरा उत्साहित हैं उस शिव धनुष को देखने के लिए। और श्री रामचंद्र बोले कि मैं भी बहुत उत्साहित हूं मिथिला जाने के लिए। आप शिव धनुष दर्शन कीजिए और मैं कुछ और दर्शन करूंगा। और श्री रामचंद्र सारे मुनियों के साथ, विश्वामित्र मुनि के साथ मिथिला प्रत्यावर्तन किए। और मिथिला में क्या रोमांस हुआ, और श्री राम अपनी प्रियतम सीता महारानी से कैसे मिले, क्योंकि राक्षस लोगों का हत्या, विलन लोगों का हत्या नहीं करने के बाद रोमांस में मजा नहीं आता। तभी Shri Ram has killed Tataka, Marich and Subahu. The first batch of villains are dead. And now Lord Ram will relish the romance in Ramayana. तो उसको जाने के लिए कल जरूर कक्षा में आइए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री रामचंद्र भगवान की, श्री सीता महारानी की, लक्ष्मण हनुमान की, निताई गौर प्रेमानंदे।